और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज हम कंप्लीट वॉक अराउंड रिव्यू करेंगे TVS Apache RTR 160 का। और बाइक के बारे में बताने से पहले मैं आपको इस बाइक की प्राइस बताना चाहूँगा, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिस बाइक को आप लेना चाहते हो या फिर जिस बाइक को आप लेने का सोच रहे हो, आपको उस बाइक का प्राइस पता होना काफ़ी ज़रूरी है। तो दोस्तों, इस बाइक में आपको दो वेरियंट्स देखने को मिलेंगे। पहला सिंगल डिस्क, इसका प्राइस है एक लाख दो हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली, और दूसरा डुअल डिस्क, इसका प्राइस है एक लाख पाँच हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली। तो ये दो वेरिएंट्स में आपको ये बाइक अवेलेबल होती है। और दोस्तों, ये मैंने आपको एक्स शोरूम प्राइसेस बताए हैं। ऑन रोड प्राइस आप अपने नियर बाय शोरूम से पता कर सकते हो। दोस्तों, बाइक के लुक्स के बारे में बात करें तो डिज़ाइन में कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं। जो डिज़ाइन आपको पुराने मॉडल में देखने को मिलता था, वही सेम डिज़ाइन आपको इस वाले मॉडल में भी देखने को मिलेगा। हालांकि तीन चार न्यू कॉस्मेटिक चेंजेस इस बाइक में किए गए हैं और एक न्यू फीचर इस बाइक में ऐड किया गया है। पहला, इसमें आपको न्यू ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं जो आपको पूरी बाइक की बॉडी पर मिल जाएंगे और इस बार के ग्राफिक्स बाइक को काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देते हैं। दूसरा, पेंट जॉब में भी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया गया है, आपको थोड़ा शाइनी पेंट जॉब इसमें देखने को मिलेगा। तीसरा, सीट के टेक्सचर्स में भी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया गया है, मतलब आपको वेलवेट का सॉफ्ट फिनिशिंग टच इसमें आपको देखने को मिलेगा। और इंजन काउल में भी थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं। हालांकि जो फीचर इसमें ऐड किया गया है वो है जीटीटी। दोस्तों, इसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखिए। और BS6 compliant engine के आने से इसमें 0.3 PS का पावर इंक्रीज हुआ है और 0.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क इंक्रीज हुआ है। बात करें फ्रंट डिज़ाइन की, तो सामने आपको कॉर्नर्स पर एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं जो नाइट में इस बाइक को डेविल टाइप लुक देते हैं, और सेंटर में आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलेगा जिसकी विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और इंडिकेटर्स इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर्स मिलेंगे। हालांकि हो सकता है कि आने वाला मॉडल में आपको एलईडी इंडिकेटर्स भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन अभी तो इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर्स ही मिलेगा। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सीट में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया गया है। इसमें आपको यूनिबॉडी सिंगल सीट मिलती है जिसमें दो लोग आराम से बैठकर राइड कर सकते हैं और सीट अच्छी खासी कंफर्टेबल है। बात करें जीटीटी के बारे में तो दोस्तों इसका फुल फॉर्म है ग्लाइड थ्रू टेक्नोलॉजी। अब मैं बताता हूं कि ये काम कैसे करता है। जैसे कि अगर आप कहीं ट्रैफिक में फंस गए हो तो आप बिना रेस दिए अगर आप क्लच को छोड़ोगे तो बाइक एक कांस्टेंट स्पीड में धीरे-धीरे चलेगी। जैसे कि फर्स्ट गियर पे अगर आप बाइक को उठाते हो तो ये अराउंड पाँच से छः की स्पीड में चले जाएगी। दूसरे गियर में ये अराउंड टेन टू इलेवन की स्पीड में जाएगी, तीसरे गियर में अराउंड फिफ्टीन टू सिक्सटीन और फोर्थ गियर में ये नाइनटीन टू ट्वेंटी के एम पी एच की स्पीड में बिना थ्रॉटल दिए चलेगी। तो ये फीचर काफ़ी अच्छा ऐड इस बाइक में किया गया है। ट्रैफिक में ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। बात करें इंजन की तो इसमें आपको मिलता है 159 सीसी का single cylinder four stroke F I B S six engine, जिसका मैक्स पावर है 15.53 एट 8400 RPM और मैक्स टॉर्क है 13.9 न्यूटन मीटर एट 7000 RPM और नंबर ऑफ़ गियर्स इसमें आपको पाँच मिलेंगे। और अगर बात करें इसके माइलेज की तो आप अराउंड 45 टू 50 kmpl तक का माइलेज इस बाइक से गेन कर सकते हो। दोस्तों सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इस बाइक में आपको मिलेगा, जिसमें आपको डिजिटल में ओडोमीटर, दो trip meter, speedometer, clock, fuel gauge ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं और एनालॉग मीटर में आपको आरपीएम, सर्विस रिमाइंडर और एबीएस इंडिकेटर मिल जाएगा। बात करें इस बाइक की स्विच क्वालिटी की तो दोस्तों स्विच क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है और टीवीएस वैसे भी क्वालिटी को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती है। स्विच क्वालिटी आपको बेस्ट इन क्लास ही इस बाइक में देखने को मिलेगी और राइट हैंडल बार में आपको इंजन किल स्विच और सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है और इस बाइक में आपको किक का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है, सिर्फ सेल्फ स्टार्ट के साथ ये बाइक आती है। बात करें सस्पेंशन और टायर की तो सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलता है और 90 सेक्शन 90 का 17 इंचेस का ट्यूबलेस टायर मिलेगा। वहीं पीछे आपको monotube inverted shock absorber suspension मिलेगा और 110 सेक्शन 80 का टायर मिलेगा। हालांकि बाइक की ब्रेकिंग की बात करें तो सामने आपको 270 mm के पेटल डिस्क ब्रेक मिलते हैं और दोस्तों petal disc brake round disc brake के मुकाबले काफ़ी बढ़िया होते हैं, क्योंकि इनका heat distribution round disc brake के मुकाबले काफ़ी बढ़िया होता है और इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस भी देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपका सेफ्टी लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। बाकी दोस्तों मैं तो यही कहूँगा कि अगर आपका बजट एक लाख पच्चीस हज़ार तक है तो फिर ये बाइक आप सभी के लिए एक वैल्यू फॉर मनी बाइक रहने वाली है, क्योंकि TVS Apache RTR 160 India की ऐसी पहली 160 सीसी की बाइक है जिसमें आपको इतने कम प्राइस में ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं और जीटीटी फीचर तो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है और आपको ये फीचर और दूसरी बाइक में देखने को नहीं मिलती, आपको हायर सेगमेंट की बाइक में ही देखने को मिलता है। और ये इंडियन मैन्युफैक्चरिंग बाइक है तो आपको मेंटेनेंस कॉस्ट भी कम लगेगा, तो आपके लिए ये एक पैसा वसूल बाइक ही रहने वाली है। और लुक्स भी इस बाइक का कोई इतना बुरा नहीं है, आपको काफ़ी बढ़िया लुक मिल जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बाइक को ले रहे हैं क्योंकि इसकी सेल्स इस महीने भी काफ़ी अच्छी जा रही है। और अगर आपको ये बाइक पसंद है और या फिर आप लेना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताना। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दो, शेयर करो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज़ाना ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर आपको मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम शो हो रहा होगा, तो जाओ वहाँ जाके मुझे फॉलो करो, वहाँ मैं अच्छी अच्छी पिक्स डालता रहता हूँ और अगर आपको वहाँ कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.